एपिसोड बन में अभी तक आपने देखा कि सिबू और पिंकू अपने मम्मी के जनम दिन के लिए बहुत ज़ादा एकसाइटिड होते हैं और अपने स्कूल और कोलेजी से छुट्टी ले लेते हैं तभी घर की बेल बज़ती है और अचानक से एक ऐसा चहरा सामने आता है जिसको अभी तक सिबू ने पहले कभी नहीं देखा फिर सिबू अपनी फैमली के साथ मिलेकर अपनी मम्मी का बर्थरे सेलिब्रेट करने लग जाती है लेकिन तभी अचानक से पता लगता है कि काया नर्क लोग से इनको देख रही होती है सिबू और उसके परिवार की खुशी काया से देखी नहीं जाती और काया बोलती है तुझे जितनी खुशिया मनानी है मना ले क्योंकि ये तेरे जीवन की पाकरी खुशी होने वाली है इस पूरी कहानी को समझने के लिए एपिसोड बन जाके देखो और अब देखते हैं कि आगे क्या होता है क्योंकि काया इस बैक तो आ गई तुम हाँ काया दीदी मैं आ गई नहीं किया रखिए, लेकन लेकिं कढ़ो आ दीदी आपने मुझे जो दूज अह Сов princess लाने के लिए कहा था वो मजह नहीं मिला मैंने बहुत दूड़ा उस लड़की का पूरा कमरा च्छान लिया लेकिन देख मोजह नहीं मिला नहीं मिला तो तुम क्या यहां पे मुझे ये बताने आई हो मुझे माफ करना दीदी किर्थी मेरी बात ध्यान से सुनो तुम्हें चाहे पूरी दुनिया इधर की उधर क्यों ना करनी पड़ जाए लेकिन वो तीन चीजें मुझे चाहिए और वो तीन चीजें तुम मुझे लाके दोगी समझी हाँ कया दीदी मुझे पता है कि वो तीन चीजें मुझे आपको ठून कर देनी है ये बात आप मुझे कई बार बता चुकी है लेकिन आपने मुझे कभी ये नहीं बताया कि आपको ये तीन चीज़े चाहिए क्यों किर्ती तुमसे जितना काम कहा गया है सिर्फ उतना करो ज्यादा सवाल मत पूछो तुमने उन तीन चीज़ों में से अभी तक कुछ भी नहीं ढूंडा है अगर तुम कोई एक भी चीज ढूनके ले आती हो तो मैं तुम्हें बता दूंगी कि मुझे वो चीज़े क्यों चाहिए अब जाओ यांसे और जब तक तुम्हें वो मिलना जाए यहाँ वापस मत आना जाओ यांसे ठीक है काया दीदी मैं दुबारा कोशिश करती हूँ और इस बार मेरी ही जीत होगी क्योंकि यह कीरती कभी नहीं गीरती आई एम अल्वेस प्लाइ यह बेवखूफ कीरती अगर मेरी छोटी बहन ना होती तो इन पृत्वी वासियों के साथ इसे भी मार डलती मम्मी एक बात पूछी हूँ हाँ पूछ आपके और पापा की लव मेरे जुई थी ना हाँ लव मेरे जुई थी पर तो की पूछ रही है बस ऐसे ही अच्छा मम्मी यह बताओ कि आपके बद्दे पे पापा ने आपको क्या गिप दिया कुछ भी नहीं क्या हो सकते है आपके और पापा की तो लव मेरे जैना अरे बापा मैं मसाद कर रही थी तेरे पापा ने ना कुछे सुंदर से साड़ी गिफ्ट की है साड़ी कौन से कर रोकी तो खुछ जा कर देख लें तेरे अलमारी मेरे रखिये मैने हाँ मैं अभी जा कर देखती हूँ मम्मी आपने मेरे अलमारी खोली थी क्या I mean कुछ ढूंड रहे थे क्या नहीं बिटा हाँ मैंने तेरे अलमारी खोली थी और साड़ी रख दी वो भी इसलिए कि जब तू अलमारी खोले न तो सबसे पहले वो साड़ी दिख जाया पर क्या हुआ कुछ खो गया है क्या नहीं मम्मी कुछ खोया तो नहीं है पर मेरे पूरी अलमारी इदर उदर रखिया सारे कपड़े बिखरे पड़े है अभी मैने कली अपनी पूरी अलमारी समेटी तेजी सारे कप्टे कली डंग से लगाये थे मम्मी, कहीं इस पिंकु ने तो हाँ वो ही छेड़ सकता है, जाके पूच पेटा, या आखे मत दिखा मुझे समझ रहा है, तेरे इतने चांटे इतने चांटे मारूँगा तेरा बहुत वरा आज कल ए, पिंकु, तूने मेरी अलमारी खोली थी क्या चुराया, सच बता, मेरे पैसे दिदी क्या बोल रहे हो, चोरी, वो भी मै, राम, राम, राम अभे ओ, पिंकु के बच्चे, अब जादा मुझे ना रामभक्त बन के मत दिखा, सच बता, क्या चुराया क्यों ना बनकर दिखाऊ मैं रामबक्त दीदी मैं रामबक्त हूँ वैसे क्या हुआ दीदी कुछ खो गया क्या आपका नहीं कुछ खोया तो नहीं है कहां रख दिया यहीं पर तो था अजया है है तेंग गोड्ड यह यही पर था दीदी ये आपके हाथ में क्या है? कुछ की नहीं है तिंकू? दीदी जूद मत बहलो मैंने अभी आपके हाथ में कुछ चमकता हुआ देखा है जो मेरे हाथ ही आपने छुपा लिया दिखाओ मुझे नहीं दिखाते हो की नहीं? नहीं दिखाते हो कि नहीं? नहीं! मैं कहता हूँ दिखादो! नहीं! पक्का नहीं दिखाओगी? नहीं! ममे! चुप चुप! चुपो जा, PINKO! पहले तुच्छे पहले चुप जा, मैं तुझे सब कुछ बताती हूँ! लेकिन पहले तु मेरे से प्रॉमिस कर कि जो मैं तुझे बताऊंगी वो बात सिर्फ और सिर्फ तेरे और मेरे बीच रहेगी पत्का, हाथ हटा दू मुसे, हटाऊं बीदी पहले दिखाऊ तो क्या है? नहीं, पहले तु प्रॉमिस कर कि तु किसी के साथ भी शेयर नहीं करेगा ठीक है, प्रॉमिस करता हूँ, ये बात मैं किसी से शेयर नहीं करूँगा अपने दोस्तों के साथ भी नहीं, ओके मम्मे, दादी, पापा उनके साथ भी नहीं, ओके अपने उस दोस्त बंटी से भी नहीं दीदी, ये तो गलत बात है हूँ मेरा बेस्ट फ्रेंड है मेरे बच्पन का लंगोटिया या रहा है हाँ दीदी, उसको भी नहीं बताऊंगा प्रॉमिस दीदी, ये क्या है ये, ये एक मैजिक स्टोन है क्या, मैजिक स्टोन दीदी, ये आपके बस आया कहां से और ये आपको मिला कहां से पिंकू, ये एक बहुत लंबी कहानी है परियों की कहानी परियों की कहानी? हाँ पिंकू, आज से दो साल पहले जब मैं स्कूल में थी 12th क्लास में और तू 6th क्लास में था तब तब क्या दीधी तब परी लोग से एक सुन्दर सी परी इस स्कुरत्वी लोग पर आई थी ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ नहीं हूं बड़ा हो गया हूं जो आप मेरे को फालतों की परियोगी स्टोरी सुना रही हो अब सच सच बताओ आप कौन से सीरियल देखे सोई थे और मुझे तु लगदा है कोई मैजी बैजिक स्टोर नहीं है आप यह कहीं से उठाके लगे और मेरे पागल बना रही हो लेकिन अब तु जरूर करेगा परी है तू सोने सी खरी है तू सच्चाई से भरी है तू मुसीबतों से भी लड़ी है तू मेरा भाई मुझे पर करे यकीन इसलिए इसको कुता बना दे तू क्या हुआ पिंको बेटा अब हुआ यकीन अरे दीदी आपने मेरे साथ क्या करतिया आप मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकती हो मैं तो आपका अपना सागा छोटा भाई हूँ ना दीदी प्लीज मुझे ठीक कर दो प्लीज दीदी हाँ हाँ ठीक है कर रही हूँ ठीक तुझे रुक जा परी है तू सोने सी खरी है तू सच्चाई से भरी है तू मुसीबतों से भी लड़ी है तू मेरे भाई को हो गया है मुझ पर यकीन इसको कुते से मेरा भाई बना दे तू थेंक्यू दीदी, आपका यह magic stone तो सची में magic करता है, मतलब आपके परियों की story भी सच है? हाँ चलो ठीक है दीदी, मान लिया कि magic stone भी सच है, और आपके जो परियों की story है न, वो भी सच है, लेकिन आप इसका part कैसे वनी? पिंकू, यहाँ नहीं, तु छट पर चल, वहाँ पे तुझे मैं पूरी story बताऊंगी, यहाँ पे मम्मी दादी सुन सकती है ठीक है, चलो हाँ दीदी, बताओ पिंकू, एक चुडैल थी, जिसका नाम था काया, और एक दिन वो इस पृत्वी लोग पर आई, और वो इस पृत्वी लोग पर राज करना चाहती थी और उसको ऐसा करने से रोकने के लिए एक सुन्दर सी परी आई, जिसका नाम था प्यारी परी उन दोनों के बीच अच्छाई और बुराई को लेके फाइट स्टार्ट हुई और कोइंसिडेंटली, उनके इस फाइट का डिसीजन मेरे अच्छे और बुरे कामों से होना था पर आप ही क्यों दीदी? यह तो मुझे भी नहीं पता, मेरी जगां कोई भी हो सकता था, इनफेक्ट तू भी हो सकता था हाँ, रैडी दी, फिर क्या हुआ? फिर क्या, जो होना था वही हुआ, प्यारी परी जीत गई थी और काया चुडेल हार गई थी लेकिन उस काया चुडेल ने फाइट को अनिसली नहीं किया, चीटिंग करी और प्यारी परी को हॉस्टेज बना कर अपनी दुनिया, जानी की नर्क लोग ले गई लेकिन वहाँ भी उसके नर्क लोग में प्यारी परी, राजमाता और चुलबुला और मैंने, हम सबने काया को मिलके उसी के नर्क लोग में उसे हरा दिया और राजमाता ने उसको पाँच हजार साल के लिए नर्क लोग में फिर से कैद कर दिया फिर से कैद कर दिया? मतलब? हाँ में भी राज माता ने उसको पहले भी हजार सालों के लिए कैद किया था अच्छा दीदी फिर वो राज माता, चुलबुला और प्यारी परी वो सब कहां गए अरे भाई वो अपने घर गए, अपने दुनिया में वापस तो आपने उने जाने क्यों दिया, रोकक जो नहीं अरे भाई, तुझे समझाना मतलब भैस के आगे बीन बजाना तो एक काम कर, मेरे यूट्यूब पे प्यारी परी और काया की पूरी स्टोरी है तो वहाँ जाकर देख ले, खुद देखेगा तो जादा अच्छे से समझेगा और गैस, आप लोग, अगर आपको भी इस पूरी स्टोरी को समझना है तो एपिसोड बाइन, टू, ठी और फोर जाकर देख लो और जिन लोगों ने देख लिया है, वो मेरे साथ स्टोरी को कॉंटिन्यू करते है दीदी, मुझे एक बात बताओ, अगर ये काया चुडायल फिर से वापस आ गई तो पिंकु ये तू कैसी बाते कर रहा है, वो कैसी वापस आ सकती है मैंने अभी तो तुझे बताया, कि राज माता प्यारी परी मैने और चुल बुला हम सबने मिलके उसे उसी के नर्कलोग में कैद कर दिया है दीदी, मेरे कहने का मतलब ये है, ये अगर वो काया चुडायल, एक हजार सार कैद होने के बाद भी वापस आ सकती है तो अभी भी तो आ सकती है ना वापस नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है दीदी, फिर वो न्यूज जिसके लाब बहुत ज़्यादा परशान थे हाँ, पर तू नहीं तो कहा था ना, कि ये न्यूज वाले टी आरपी के लिए कुछ भी करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है हाँ दीदी, मैंने बोला था, लेकिन तब वो मुझे बात नहीं बचाती, जो अपने मुझे अब बताई है और दीदी, आपको पिछले दो दिनों में कुछ अजीब नहीं लगा अजीब मतलब? अजीब मतलब, पहले वो न्यूज और वो लड़की काना, जिसे हम जानते नहीं है लेकिन हम सब को जानती है, और मेरा ऐसे सो जाना, और आपके अलमारी, इधर से उधर होना, ये सब हाँ पिंकू, तो बोल तो बिल्कुल ठीक रहा है, ये सब तो मैंने सोचा ही नहीं, तो फिर अब हम क्या करें? दीदी, करना क्या है? अपनी दोस आरू को फोन मिलाओ, और से पूछो, क्यों उस दिन वो खुद केक देने क्यों ही आई, अपनी कजन को क्यो बेजा, क्योंकि मुझे उस कीरती पर डाउट हो रहा है, मैं ऐसे सोख कैसे सकता हूँ, वो बहुत अजीब था हाँ, रुक, मैं भी करती हूँ हेलो, आरू? हाँ, सिब्बू, बोल कैसी है तू? मैं ठीक हूँ, तू बटा मैं भी ठीक हूँ, वो यार मुझे न, एक बात पूछनी थी तुस्से हाँ, बोलना यार मैं ये पूछ रहे थी, कि जब उस दिन मेरी मम्मी का बर्दे था तो उस दिन तू मेरे घर पे क्यों नहीं आई, अपनी कजन को क्यों बेजा? क्या बोल रहे है यार तू? उस दिन तू नहीं तो मना किया था मुझे कॉल कर कर आने के लिए कि तेरा फैमली के साथ बहार डिनर पे जाने का प्लान है बहार ही केक कट करेंगे तो मैं इसलिए ही नहीं आई और मैंने किसी भी कजन को नहीं बेजा अरे भाई, मेरे कजन है ये नहीं तो मैं भेजूगी ताहां से अन्यवेज, हुआ क्या, सब ठीक तो है ना हाँ हाँ, सब ठीक है हो सकता है कि ये पिंकु मेरे साथ मजाग कर रहा हो कि बड़े वाले देन तेरी कोई करजन आई थी घर पे केक लेके अच्छा चल ठीक है, भाई हाँ, भाई क्या हुआ देजी पिंकु तो बिल्कुल सही था आरू की तो कोई करजन ही नहीं है और उसने किसी को भी नहीं भेजा था हमारे घर इनफेक्ट वो तो ये बोल रही है कि मैंने उसको यहां आने के लिए मना किया था ओ तेरी, फिर वो लड़की कौन थी पिंकु कहीं वो काया तो नहीं दीदी, अगर वो काया होती तो आप उसे पहचानी लेती न क्योंकि आपने तो इसे देख रखा है हाँ, मैं उसे पहचान लेती लेकिन जब वो अपने असली रूप में होती अरे पिंकु उसको रूप बदलना भी आता है वो चुडएल है, इंसान नहीं फिर दीदी, आप क्या करोगे आप पिंकु मैं क्या करूँगी मैं क्या ही कर सकती हूँ मैं कुछ भी नहीं कर सकती हूँ मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा हाँ, याद आया कर सकती हूँ मैं पिंकु बहुत कुछ कर सकती हूँ तो ये देख ये magic stone मुझे प्यारी परी ने दिया था और बोला था कि इस magic stone के थूँ मैं उनको कबे भी जब भी सच्चे मन से याद करूँगी तो वो मेरे पास आ जाएंगी हाँ तो जीदी अब सोच के रही हो बुलाओनों प्यारी परी को मुझे उनने देखना है मिलना है मुझे उनसे हाँ पिंको अभी बुलाती हूँ परी है तू सोने सी खरी है तू सच्चाई से भरी है तू मुश्किलों से भी लड़ी है तू मैं आज एक मुसीबत में हूँ और मैंने तुझे सच्चे मन से याद किया है मेरे सामने आजा ना तू प्यारी परी मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ कि मैं आपको यहाँ पर देख के कितनी साधा खुश हूँ तुमने मुझे बुलाया तुम्हें कैसे ना आती सिबू आखिरकार तुम्हें काबिल बच्ची हो मैं यह कैसे भूल सकती हूँ कि तुमने इस पृत्वी लोक और परी लोक को बचाने में कितना बड़ा योगदान दिया है अच्छा चलो अब बताओ कि तुमने मुझे क्यों याद किया दिदी अब किसे बात कर रही हो प्यारी परी आ गई क्या मुझे क्यों ने दिख रही है हाँ हमारे सामने ही तो खड़ी है कहां कहां खड़ी है मुझे तो दिखी नहीं रही प्यारी परी आप पिंकु को क्यों नहीं दिख रही हूँ? ये भाई है मेरा सिब्बु कोई भी मनोश्य मुझे या फिर परी लोक से आई किसी भी परी को नहीं देख सकते प्यारी परी पर मैं तो आपको देख सकती हूँ सिब्बू मैं केवल तुम्हें ही दिख सकती हूँ क्योंकि तुम इस पृत्वी लोक और परी लोक को बचाने की लडाई में हम परियों के साथ खड़ी रही हो बढ़ना याद करो जब तुम इस लडाई में शामिल नहीं हुई थी तब तुम भे किसी को नहीं देख सकती थी हम परिया मनुश्य प्रजाती के लिए अद्रश्य है सिब्बू अच्छा सौरी पिंकू तुप्यारी परी को नहीं देख सकता क्योंकि परिया इंसानों के लिए इन्विजिबल होती है प्यारी परी अगर ऐसा है कि मैं पृत्वी लोक और स्वर्ग लोक को बचाने में आपके साथ शामिल थी तो फिर अब ये पिंकू भी हमारे साथ शामिल है क्योंकि मैंने इसे सब कुछ बता दिया है और इसी ने मुझे आने वाली मुसीबतों के बारे में संकेत दिया मुसीबत? कैसी मुसीबत सिबू? प्यारी परी वो सिब्बू जैसा मुझे तुमने बताया उसे सुनकर तो किसी संकट का अभास होता है हाँ प्यारी परी बस इसी लिए मैंने आपको बुलाया प्यारी परी आप तो परी हो ना और आपके पास बहुत सारी मैजिकल पावर्स है तो आप उन पावर्स से पता करो ना कि वो किर्थी नाम की रिड़की कौन थी और मेरे घर पे क्यूं आई थी? सिब्बू तुम्हारी परिशानी बिल्कुल सही थी क्या मतलब प्यारी परी? वो काया ही थी नहीं सिब्बू वो काया नहीं थी वो काया की छोटी बहन किर्थी थी और वो यहाँ पर तुम्हारा अनोखा पत्थर लेने आई थी आपका मतलब है कि ये मैजिकल स्टोन पर वो इसको लेने क्यों आई थी ये तो आपने मुझे दिया था ना हाँ सिब्बू यह मैंने तुम्हें ही दिया है और यह पत्थर हमारे परी लोक का एक अनोखा पत्थर है जितने शक्ती एक परी में होती है उतनी ही शक्ती इस अनोखे पत्थर में भी होती है फिर यह उस काया की बहन को क्यों चाहिए प्यारी परी ये तो मुझे भी नहीं पता सिब्बू और अब ये पता करने के लिए मुझे परी लोग वापस जाना होगा और उसके पश्चात मुझे परी लोग में एक परीयों की सभा बुलानी पड़ेगी और तभी मुझे ग्यात होगा कि यह अनोखा पत्तर उसे क्यों चाहिए ठीक है प्यारी परी बाई क्या बाई इसका मतलब प्यारी परी जा रही है दीदी उनको एक बार बोलो ना मुझे ने देखना है प्लीज प्लीज उनको बोलना मुझे देखना है प्लीज और बताओ कैसे हो पिंकु अच्छा सिब्बू अब मैं चलती हूँ तुम पिंकु का धान रखना ठीक है प्यारी-परी ममा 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 क्या हुआ यहीं खड़ियो मैं हाँ अच्छा अच्छा गए पिंगे अच्छा गया ममा, वो, उच्छत पे, वो, अरे, क्या है तुझे, जरा से भी सबर नहीं होता, देंगे रे, पिंको कितना घबराया हुआ है, ठीक से बच्चों का खाने का ध्यान तो रखती नहीं है, और बढ़ी आई पूछने के लिए, बेटा क्या हो गया तिरको, अरे भाई, चक्कर निकल जाए ना, तो जुलस के वहीं मर जाए, मम्मी जी, इस वक कौन सी दूप निकल रही है, ये ना रात को गया था चत्मे, ना कि दिन में, और ऐसे भी ना, मैं अपने बच्चों का अच्छा से खाल रखती हूँ क्या खाते हैं, क्या नही खाते हैं, उसकी टेंशन आप अच्छा बिटा, तू बता, क्या हुआ हाँ? कोई भूत भूत देख लिया का चत्पे? वह मम्मी इसने ना चत्पे चिपकली देख ली थी चिपकली, इतनी सी बात अरे इतनी छोड़ी सी चिपकली से डर गया तू बला चिपकली से पको डरता है इतनी से तो जान होती है बिचादी की अच्छी है हाथ दिखाओ अपना क्यों मेरी भागे रखा देखेगा क्या ले कीटी तुम जहां कही भी इस वक्त अपना समय बर्बाद कर रही हो उसे वही छोड़कर तुरंत मेरे पास आओ काया दिदी आप ऐसे क्यों बल रही है मैं कोई समय थोड़ी बर्बाद कर रही हू मैं तो आप कही दियावा कारे कर रही हूँ हाँ देख रही हूँ मैं कि तुम पिछले दो वर्षों से क्या कर रही हूँ हम मुझसे जादा बहस मत करो अभी आओ पेवकूफ कहीं की जी दी दी आती हूँ भाई पिंकू दो दिन हो गए है और प्यारी परी हमसे मिलने आने वाली थी और वो अभी तक नहीं आई कहीं वो किसी मुसीबत में तो नहीं हाँ सिब्बू मैं मुसीबत में हूँ हम सब फिर से एक बार मुसीबत में हैं बात क्या है प्यारी परी हाँ प्यारी परी बताओ ना क्या बात है सिब्बू पिंकू काया की बहन किरती इस पृत्वी लोग पर तुम्हारे घर परी लोग का नोखा पथर लेने आई थी ताकि वह अपने बहन काया को उस नर्क लोग से अजाद कर सके हाँ सिब्बू और सिर्फ परिलोग का नोखा पत्थर ही नहीं इसके अलावा वो दो चीजे और ढूंड रही है जिसमें से एक है दिव्य तलवार और दूसरा है अपसरा पुश्प और अगर यह तीनों चीजे उसके हाथों लग जाएगी तो काया एक बार फिर से आजाद हो जाएगी सिब्बू पर प्यारी पर यह दो चीजे क्यों हम तो सिर्फ मेडिकल स्टोन की पावर की बार में जानते हैं यह तलवार और यह फूल काया जै किस काम का पिंकू वह दिव्य तलवार कोई मामूली तलवार नहीं है उसमें साक्षात इंद्र देव की शक्तियां है किसी भी दुनिया का ऐसा कोई कवच नहीं है जो उस दिवितलवार से नहीं तोड़ा जा सकता फिर चाहे वह कितने भी मंत्रों और शक्तियों के द्वारा बनाया गया हो और अगर वह दिवितलवार उस काया के हाथों लग गई तो राज माता के द्वारा बनाया गया कवच तूटना संभव है और वो अपसरा पुष्प? वह अपसरा पुष्प भी कोई मामूली पुष्प नहीं है सिबू वह पुष्प साल में केवल एक ही बार खिलता है वो भी कुछण के लिए कुछण के लिए मतलब? पल मतलब सेकिंड हाँ वह पुष्प साल में केवल 6 सेकिंड के लिए ही खिलता है और अगर इन 6 पल में वो अपसरा पुष्प तोड़ लिया गया तो उस पुष्प के द्वारा किसी भी तरह की बिमारी का उपचार किया जा सकता है अपसरा पुष्प की सुगंद चोट पहुचे हुए शरीर और दिमाग को स्वस्त होने का कारे करती है और सिबु तुम्हें तो याधी होगा कि मेरी और काया की लड़ाई में काया के पंख जल गए थे हाँ प्यारी परी मुझे याद है तो बस यह पुष्प काया के पंखों को वापस लाने में मदद करेगा और तुम्हारा या परी लोग का अनोखा पत्थर काया की शक्तियों को बढ़ा देगा और या अनोखा पत्थर वा तुमसे इसलिए भी लेना चाहती है कि ताकि तुम्हें परी लोग से कोई भी मदद ना मिल पाए ताके तुम हमें पृत्वी लोग से कोई भी संकेत ना दे सको और वाकाया अपने कारियों को भली भाती कर सके प्यारी परी अब इतना सब कुछ जानते हुए भी कुछ भी नहीं कर रही है मैं कुछ भी नहीं कर सकती हूँ सेबू क्योंकि मैं एक परी हूँ और मेरे अंदर प्राकृतिक शक्तियां है मैं उस दिव्य तलवार और अपसरा पुष्प को स्पर्श नहीं कर सकती उस दिव्य तलवार और अपसरा पुष्प को केवल एक मनुश्य ही सपर्ष कर सकता है और यह कार मैं तुम्हें सौपती हूँ सिबू मुझे? हाँ सिबू, यह कार तुम्हें ही करना होगा वह दिव्य तलवार, अपसरा पुष्प और यह अनोखा पत्थर उस काया के हाथों नहीं लगना चाहिए और इस बात का तुम्हें ही ध्यान रखना होगा पर ये सब मैं कैसे करूँगी प्यारी-परी? कुछ भी मुश्किल नहीं है सिब्बू तुम कर सकती हो, तुम्हें काबिल बच्ची हो और फिर तुम्हें कभी भी मेरी आवैशकता पड़े तो मैं तो तुम्हारे साथ हमेशा खड़ी हूँ पर प्यारी-परी एक मिनट, मुझे एक बात समझ नहीं आई आप फ्लावर और तलवार को इसलिए टेस्ट नहीं कर सकती तो काया और किर्ती भी तुस्य टेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास भी नेगिटिव नेश्ट नहीं कर सकते तब तो वो सेफ ही है ना, हमें वो फ्लावर और तलवार को सेफ करने क्या जरुआत बिल्कुल ठीक कहा तुमने पिंकू काया भी उन्हें इस पर्श नहीं कर सकती इसलिए तो काया ने अपनी बहन किर्ती को यहां भेजा है और किर्ती एक मनुश्य का इस्तमाल कर रही है इन चीजों को हासिल करने के लिए और सिब्बू, तुम अकेली नहीं हो यह आधूने की अंत्र जैसे दिमाग वाला पिंकू है ना तुम्हारे साथ जो मिन्स, मेरा दिमाग कंप्यूटर का है यह आपको कैसे परदा चला प्यारी परी अभी बिल्कू वो परी है, उनको सब कुछ पता है और सिब्बू, तुम बिल्कूल भी कमजोर नहीं हो तुम्हारे पास काया से कई गुना अधिक शक्तियां है जैसे कि तुम, तुम्हारा या भाई और या परी लोग का अनोखा पत्थर और तुम्हारे दोस्त दोस्त, पर प्यारी परी, मेरा तो ऐसा कोई भी दोस्त नहीं है जिसको मैं अपने इस मिशन में इन्वाल्व कर सकूँ है सिब्बू, तुम्हारे सच्चे और अच्छे दोस्त भी है तुम अपनी आखे बंद करो और देखो कि तुम्हें क्या दिखता है क्या हुआ सिब्बू, दिखाई दिये तुम्हें तुम्हारे दोस्त हाँ प्यारी परी, पर ये कैसे जाओ सिब्बू, अपने इस लक्ष में इन सभी को शामिल करो और मेरे शच्चे और अच्चे दोस्त है, ये बात मुझे यास तक निए पता थी मैं तो स्रफ इनको एक दोस्त मानती थी चलो दिधी, आज आज आपको इसवास से ही तो पता लगा, क्योखे सच्चे और अच्चे दोस्त भी है जले दीदी, मेक्की ब्यवरा दीदी के घर चलते हैं क्यों? अब अनके घर क्यों जाना है? दीदी, हमने अपने अप्ने मेच़ेए मेच आ करना है और अगर अगर हमने पूरी स्कूरी नहीं बताएंगे त वह हमारे मेच अमिल कैसे होंगे? चीक है एक मेर दीदी, आज नहीं जाएंगे, कर जाएंगे, क्यों, अब क्या हो गया, दीदी मुझे स्कूल से बहुत सारा होमवग मिला है, और अगर मैंने नहीं करना, मुझे माम बहुत मारेगी, ठीक है यार, चल, जाएंगे, झाल, मैं फटो cinco ए बर अ Meet लूएंगे, कर में हैं भन्मी आएंगे, कर वह उ एःon, जाएंगे कर दो